बताइए बाबा जी, जय श्री राम साधु सन्यासी क्यों नहीं बोलेंगे?
ये जय श्री राम जो है ये भाजपा वालों का नारा है। मरवा रहे, कटवा रहे हैं, हिंदू मुसलमान का लड़ाई है, झगड़ा करवा रहे हैं, तो ये जय श्री राम वाले हैं।
Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि सोशल मीडिया पर इस वक्त क्या वायरल चल रहा है। अपडेट जुड़े हुए हैं आरपीएफ कांस्टेबल के हवाले से। जी हाँ, मुसलमान समाज की तरफ से एक भारी प्रोटेस्ट देखने को मिला है। आपको याद होगा किस तरीके से आरपीएफ के कांस्टेबल ने जयपुर मुंबई एक्सप्रेस ट्रेन के अंदर चार लोगों को, मासूम चार लोगों को मौत के घाट उतार दिया था। क्या अपडेट है शेयर करेंगे, साथ ही साथ शेयर करेंगे हरियाणा दंगों के बाद कई फर्जी खबरें भी चलाई जा रही हैं। जी हाँ, आपको बताया था प्रीवियस रिपोर्ट में किस तरीके से रास्तों पर मुसलमानों के खिलाफ बयानबाजी और बहिष्कार की मांग, तो दूसरी तरफ कुछ समाज निकल करके हिंदू मुसलमान यूनिटी की भी बात कर रहे हैं। लेकिन वही जिस तरीके से ऑनलाइन यूट्यूब के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से कुछ ऐसी खबरें फैलाई जा रही हैं जहां बताया जा रहा है कि कैसे मुसलमानों ने मंदिर के बाहर जो है वो हिंदू महिलाओं का बलात्कार किया, कुछ कपड़े मिले। जी हाँ, कपड़ों के आधार पर ये सारी बातें हो रही हैं। पुलिस का बयान आया है, शेयर करेंगे पूरा मामला और किस तरीके से इन सारे मुद्दों पर जो मुसलमान के साथ हो रहे हैं उस पर कतर और सऊदी के शेख के क्या बयानात हैं, शेयर करेंगे सारी रिपोर्ट इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए लाइक और शेयर करना ना भूला करें, कमेंट कर दिया करिए जो भी आपकी राय हो। बढ़ते हैं पहली अपडेट जो कि आरपीएफ के कांस्टेबल के हवाले से आपको बताई थी आज से दो दिन पहले की अपडेट। आपको याद होगा किस तरीके से जयपुर और मुंबई की ट्रेन जो है वो ऑन the way थी और किस तरीके से चलती हुई ट्रेन के अंदर आरपीएफ की कांस्टेबल ने ढूंढ ढूंढ करके मुसलमानों को मारा और किस तरीके से अपने सीनियर को भी मौत के घाट उतार दिया। अब सोशल मीडिया पर तो जो प्रोपेगेंडा फैलाते हैं, गोदी मीडिया के समर्थक हैं, खुद गोदी मीडिया ये सब कुछ चलाता दिख रहा था कि कैसे मानसिक रूप से जो है वो कोई कह रहा है कि दिमागी तवाज़ुन बिगड़ा हुआ है, कोई कह रहा है गुस्से का तेज़ है, कोई कह रहा है बीमार है, इतनी सारी तकलीफें और ड्यूटी पर गन के साथ मौजूद। तो ये सवाल भी उठ रहा है सोशल मीडिया पर। लेकिन लगातार जो है वो ये देखने को मिल रहा है कि मुस्लिम समाज जो है वो इन हमलों के खिलाफ रास्तों पर उतरा है। आपकी स्क्रीन पर ये वीडियो देखिए, बताई जा रही है कि जयपुर की सड़कों में जो है वो मुस्लिम समाज इन हमलों के खिलाफ रास्तों पर उतरा है। एक झलक जरूर देखिए। साथ ही साथ बता दें कि उन तीन मुसलमानों में से एक का नाम असगर था। उनका परिवार जो है वो मांग कर रहा है कि अगर कम से कम भी सजा हो, फांसी की सजा होनी चाहिए उस शख्स को।
मुझे बस इंसाफ चाहिए। कोई मेरे पापा को ला सकता है तो ला, ला के मुझे दे दे। मुझे तो इंसाफ चाहिए। जिसने मेरे पापा का कत्ल किया है उन्हें फांसी की सजा होनी चाहिए।
साथ ही साथ बता दें कि आपके साथ प्रीवियस रिपोर्ट्स में भी शेयर किया था कि कैसे हरियाणा के दंगों में जो है वो किस तरीके से नारेबाजी मुसलमानों के खिलाफ, हाथों में हथियार, वहाँ से पथराव, यहाँ से झड़प और ये सब कुछ जो है वो शक्ल ले लेता है एक बड़े दंगे की। और किस तरीके से बताया था कि पुलिस ने एफआईआर और कई सारी गिरफ्तारियां हुई हैं। यहाँ तक कि ये भी अपडेट आ रहे थे कि लगातार तीसरे दिन भी जो है वो बुलडोज़र की कार्रवाई चलती रही। कई लोगों के घर जो है, झुग्गी झोपड़ियाँ जो है उन्हें तोड़ दिया गया इलीगल बताते हुए। और कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर निशाने पर बताया जा रहा है कि मुसलमान थे, क्योंकि लगातार ऐसी वीडियोस आ रहे हैं जहां मुसलमान अपने घर टूटने के बाद बिलक बिलक करके रो रहे हैं। आपकी स्क्रीन पर ये वीडियोस जो है नूह मेवात की बताई जा रही है कि किस तरीके से बुलडोज़र वाली कार्रवाई के बाद कई लोग जो हैं वो अपने घरों को खो चुके हैं, हेल्पलेस हैं, होमलेस हैं। कई लोग बिना घर के टूटने पर भी डरे हुए हैं, छोड़ के जा चुके हैं। कहीं अपडेट आ रही है कि घर के टूटने के बाद जो है परेशान है। कई ऐसे विजुअल्स जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल है। और इससे पहले मैंने आपके साथ रिपोर्टें पेश करी थी कि किस तरीके से जो है मुसलमानों का बहिष्कार हो रहा है, मुसलमानों को बुरा भला, देश के गद्दारों को न जाने ऐसे नारे बाजी हो रही थी। और लगातार जो है ऐसे विजुअल्स भी आ रहे थे कि कैसे किसानों की तरफ से जो है वो मुस्लिम और हिंदू की यूनिटी को लेकर के रास्तों पर रैली निकाली जा रही है। यानी एक तरफ से नफरती बयानबाजी, दूसरी तरफ से भाईचारे की जो है वो बयानबाजी। और साथ ही साथ ये भी बताया था कि कैसे इन दंगों में मुस्लिम समाज ने हिंदुओं की रक्षा करने की कोशिश करी है, एक बाप बेटे की जान भी बचाई है इस दंगे के अंदर एक मुसलमान परिवार ने। कई पॉजिटिव खबरें आती हैं, कई नेगेटिव खबरें आती हैं। नेगेटिव खबरों के पीछे कारण कुछ ऐसे नारेबाजी जो एक खास समुदाय के खिलाफ दिए जाते हैं। लगातार ऐसे विजुअल सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं जिन पर रिएक्ट करते हुए सऊदी के शेख की तरफ से रिएक्शन दिया जा रहा है, जहां बुलडोजर की कार्रवाई पर जहरानी लिखते हैं कि welcome to bulldozer Narendra Modi new India. यानी बताया जा रहा है कि ये नया इंडिया है, बुलडोजर की कार्रवाई होती है, मोदी का नया इंडिया जो है वो लॉलेस है, यानी कोई कानून नहीं चलता यहाँ पर। नफरती बयानबाजी पर भी सऊदी के शेख का रिएक्शन आ रहा है। लिख रहे हैं कि क्या ये वीडियो स्क्रिप्टेड है, यानी विश्वास करना मुश्किल है कि जहां दंगे हुए हैं वहां अभी भी ऐसी वीडियोस निकल के आ रहे हैं जहां लगातार मुसलमानों के खिलाफ ऐसे बयानबाजी हो रही है, जहां वो कह रहे हैं कि India under the rule of Hindutva terror on fire. साथ ही साथ बता दें कि कतर के शेख का भी ऐसे अपडेट्स पर रिएक्शन है। लगातार सोशल मीडिया पर मुसलमानों के खिलाफ नारेबाजी, बयानबाजी देखने को मिल रही है और मैं रिपीट नहीं करना चाह रहा कि कैसे नारेबाजी हैं। इस पर रिएक्ट करते हुए कतर के शेख का कहना है कि ऐसे बयानबाजी से मुसलमान समुदाय के खिलाफ बयानबाजी से जो है मुल्क को काफ़ी नुकसान हो रहा है। लगातार जो छवि है वो इंटरनेशनल मीडिया भी कवर कर रही है कि कैसे मुसलमानों के खिलाफ लगातार नारेबाजी हो रही है। और साथ ही साथ कतर के शेख की तरफ से उन सारे वीडियोस पर जहां हाल फिलहाल दंगे की हो।
जहां हाल फिलहाल जिस तरीके से आगजनी हुई है, इमाम का कत्ल हुआ है, इस पर भी रिएक्ट करते हुए कतर के शेख ने रिएक्शन दिया है। कहा है कि सब जितने भी मुस्लिम गवर्नमेंट है, ऑर्गेनाइजेशन है, इन्फ्लुएंसर्स है, उनको चाहिए कि मिल करके इस आतंक के खिलाफ आवाज़ उठाएं। लेकिन लगातार सोशल मीडिया पर जो है वो जिस तरीके से जय श्री राम के नारे लगाए जाते हैं, कहा जाता है कि देश के गद्दारों को गोली मारो, और उसके साथ साथ ये भी कहा जाता है कि जय श्री राम, जय श्री राम। यहाँ पर उसी के साथ साथ एक वीडियो वायरल हो गई है क्योंकि कई लोग जय श्री राम के नारे को एक रिलीजियस, एक धार्मिक नारा समझते हैं। वहीं इसी बीच एक वीडियो आई है जिसके अंदर एक संत से जब पूछा गया कि आप जय श्री राम का नारा लगाएं तो इन्होंने साफ मना कर दिया। आगे क्या कहा खुद सुनिए।
बताइए बाबा जी, जय श्री राम साधु सन्यासी क्यों नहीं बोलेंगे?
ये जय श्री राम जो है ये भाजपा वालों का नारा है, तो जय श्री राम नहीं बोलेंगे।
हम्म।
ये राजनीतिक ना ना ना, ये राजनीतिक नारा है।
कोई नहीं बोलता जय श्री राम। हम्म।
हाँ, जय श्री राम नहीं बोलेंगे।
साधु संतों से कोई लेना देना नहीं इसका।
देखिए, साधु संतों तो सब समझ रहे हैं, साधु संतों को बोली और भाषा में जय श्री राम नहीं है।
हम्म। हम्म।
हाँ, जय श्री राम नहीं है, ये तो भाजपा वाले राजनीतिक उसके ऊपर में चला रहे हैं। जय श्री राम का नारा लगा लगा के सब सांप्रदायिकता फैला रहे हैं। हाँ, असांप्रदायिकता से जातिवाद फैला रहे हैं, मरवा रहे, कटवा रहे हैं, हिंदू मुसलमान का लड़ाई है, झगड़ा करवा रहे हैं, तो ये जय श्री राम वाले हैं। हाँ, साधु संत तो कोई मरवा रहे हैं थोड़ी, साधु संत तो भेदभाव नहीं करता है, जातिवाद भेदभाव नहीं। साधु संत तो कोई किसी जाति और धर्म के वो नहीं करता।
हरियाणा में दंगे कम नहीं थे कि सोशल मीडिया पर जो IT cell है उन्होंने फर्जी खबरें फैला करके माहौल को और बिगाड़ने की कोशिश की। यहाँ बताया गया कैसे मंदिर के बाहर औरतों के कपड़े मिले हैं, कहीं बताया गया बलात्कार कर दिया है मुसलमानों ने मंदिर के बाहर महिलाओं का। कुछ ऐसी अपडेट्स जो है वो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल की जा रही हैं, कुछ ऐसे फोटोज के साथ, कुछ अलग-अलग विजुअल्स के साथ, कुछ अलग-अलग यूट्यूब वीडियोस और बाइट्स लेकर के, जहां सोशल मीडिया के जो फैक्ट चेकर हैं मोहम्मद जुबैर, उनकी तरफ से ये बताया जा रहा है कि ऐसी वीडियोस जानबूझ करके पेड एक्टर्स के साथ बनाई जा रही हैं, जहां इस तरीके का प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश की जा रही है कि इन दंगों के अंदर कैसे महिलाओं का बलात्कार किया है, यानी साफ तौर पर हिंदू महिलाओं का मुसलमानों ने बलात्कार किया है। यहाँ कुछ ऐसी खबरें फैलाई जा रही है जो कि काफ़ी खतरनाक है। अब इसका एक्सपोज करते हुए एडीजीपी का बयान सामने आ गया है, जहां मोहम्मद जुबैर इसको शेयर करके कहते हैं कि जिस तरीके के ये पोस्ट, ये वीडियोस, ये कमेंट्री जो वायरल हो रही है कि, कि मुसलमानों ने जो है वो हिंदू महिला का बलात्कार कर दिया है। ममता सिंह के बयान को शेयर करते हैं मोहम्मद जुबैर कहते हुए कि मंदिर के पास कोई ऐसी वारदात नहीं हुई है जिसे सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है। ना ही किसी महिला की किडनैपिंग हुई है, ना ही किसी महिला का रेप हुआ है, ना ही मोलेस्टेशन। उनका कहना है कि 31 जुलाई को वहां मौजूद थे और ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। सोशल मीडिया के अकाउंट्स जो ये खबरें फैला रहे हैं, मिसलीडिंग क्लेम्स कर रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं बुक करने की बात करते हैं एडीजीपी ममता सिंह, और साथ ही साथ कहते हैं कि स्ट्रिक्ट एक्शन भी लिया जाएगा उनके खिलाफ जो ऐसी खबरों को फैला रहे। और जुबैर का तो ये तक कहना है कि कई यूट्यूब पर वीडियोज है जो ऐसे दावे कर रहा है जिससे हालात बिगड़ सकते हैं, जबकि ऐसे दावे जो हैं वो फर्जी हैं, पुलिस ने खुद कंफर्म किया है। सोशल मीडिया की खबरों में आज के लिए इतना ही। अपनी राय सुझाव कमेंट में जरूर बताएं। मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।